एक यह सेरी करने के बाद नमाज पढ़ी नमाज पढ़ने के बाद अब थोड़ा सा सरे काम थे पानी वनी भना तो डब्बे सब धो रहे थी तो काम करते करते सुबा हो गई तो यहीं सुबा का मैं आप लोगों को दिखा रहे थी किता प्यारा व्यू लग रहे यहां पे तो स्वागत है अफसाना को कि भी ब्लॉक्स में तो चलिए नहीं ब्लोग स्टार्ट कर दिए मैं यहां से तो आज कि आपकी क्या रूटीन है मैं आपको ज़रूर बताऊंगी यहां पर थोड़ा सा बाहर का भी देख रहे हैं और सो जोड़ी थोड़ा आज जागने वाली रात तो आप लोग को मैं मिलती हूं थोड़ा भी आतो सो जाओंगी तो फिर उटने पहांगी इसलिए मैं सोचती हूं नहीं मैं कुछ तो कहां एडिटिंग कर लोग है जो अभी आडिटिंग कर देती हूं अच्छे आप लोग के लिए फिर उसको आज लाइव भी करना रहेगा तो एडिटिंग करके फिर थोड़ा देख करती हूं थोड़ा साथ बज़े का आड़ बज़े पानी का तो उसके बाद पानी भर गे फिर आस होती हूं मैं और यहां पर बच्छे लोग के लिए आटा चाय की रिदा उठेगे सबसे पहले चाय मांगे कि आज कोई खाना नही रात में डिनर कल लिए तो आपने लिए थोड़ा सा बूनी फिर बच्छे लोग की लिए अलग से थोड़ा सा बून दी अब वो रख दी उन लोग उठेंगे फर गरं-गरं बना के दे देंगी तो चलिए हमें थोड़ा देर बाद मिलती हूं आप लोग को क्या रियोटी न पानी भर चुका अपर अचार रख दी हूं धूप में अब बच जारी सोने सब 8 बच गया अभी तंग नीज नी आ रही अभी अभी अचार को रख देती फिर सोने जाती हूं यह देखें यहां पर दूप निकलना स्टार्ड हो गया है और प्लेन जारी उपर से बड़ा पा अब धूप आएगा तो इसको दो तीन दिन जासे जाधा साथ दिन रखोंगे इसको बाहर से जाधा ने अब यह जबी साम हो जाएगा ना तभी अंदर ले लूँगी तो चलिए अब जाती सोने गुद नाइट मैं सो जाऊंगी तो यहां हुमारी महरानी उठके बैड गई है ऊस्तिका ने सोने का नाम नहीं लेरी है ना सोने दे रही है nih रिदू आप उड़ई यह रिदू आप उड़ई गये गोड मॉनिनंग बोलो अले मेला घुम्लबाला बाल मम्मा के जेशा बाल मम्मा की लड़की यू आर मम्मा गल बलो मत कुर भाई यू आर मम्मा गल यू आर डेड़ नाई नाई बाई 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 ने गुड मॉनिक अस्तलाम वालेकुम असलाम को ऐसा सिखाई हूँ, असलाम वालेकूम, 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 असलाम सब्सक्राइब में हम वो खाल सेट के रहते हैं इत्तों सा आटा गुंती हूं कि ताकि हो जाए अभी हो गया तर नास तर दे दू अब उजी थोड़ा होच काम है देखें तब कप्री निकाल दियो आप लोग कभी मेरा भी मतलब जो आप लोग नहीं पहनते हो ना हूं वो सब निकाल के अभी देद उनी किसी को जर्वत होगी मतलब आज इसलिए सब मेरे स्कॉप पे स्टॉल है तो वही सब में सेट अप कर रही मिलता नहीं है जल्दी वक्त पे कहां गया सब कहां नहीं गया है सब इसकॉप को बांगना है बांगे पर लगना है इस तरीके से आप लोग इस तरीके से अभी रंजानों में जो आप ना थोड़ा अच्छा कप्ड़ा हो नहीं पहनने का हो फटानी वह कप्रा निकाल के नहीं पहनना है तो देद या करो मैं भी दे रही हूँ अभी मेरे कप्ड़े तो मैं पहले दे चुकी हूँ लेकिन अभी फिलाल जो अभी नहीं पहनने का है वह कप्ड़े दे देती किसी को जिसको जरुवत होगी उसको दे देती हूँ और रिदा का आयान का इस जभी रूम सिप्टिंग वाक तभी मैंने दे चुकी हूँ आदे से ज़्यादा कप्ड़ा तभी नोका जो कप्ड़े निकल चुके हैं सब डि आज में यह परपल कलर का है यह पहनूंगी यह मैंने मिसू से और करी थी बटन वाला यह दिखे इस तरीके से और यह कुछ टू फिप्टी या कुछ राउन तो मैं को याद भी निया कभी मैं भूल भी गई थी यह अभी मैंने सब कबाट साफ कर रहे थी तो उसमें दिखा पहना देती हूँ अभी आज सतेवसी रात है इसलिए सब को नया नया पहना देती हूँ और यह सब गद्दा क्लीन हो गया बस लादी बची है बाकी सब हो गया आयान को देखो किस तरीके से गंदा हो गया रिदा भी गंदी हो गई है सब लोग इदर मटी में खेल रहे बस देखें यहां पर लोग चाई पी है मैंने सारा सब कुछ कर दिए बस इधर का लादी साफ करना है और इतना सारा कपड़ा धूल डाली हूं अब हास से ओभी धोई हूं बाकि अब कुछ जादा नहीं करना है पे दिदा को नहला दी हूं आ ताकि यह में लादी करूं ना तो आज भी पढणा है वी जहर का लेट हो गया आज है असे दोनों बच्चे रेडी हो गया घर भी साफ हो गया बस मेरी बारी यह देखिए मेरे दोनों बच्चे क्योत क्यों फूद मैंने बना दि दोनों को एना रिदू यह रिदू इसाम अलेकुम कर लो यह मेरा बच्च características आ तोड़े माई लूक मैंने ये मिसू से मंगाई थे आप लोग को बताई हूं इसको इस्तिरी नहीं करी क्योंकि इतना बिजी रहना आज पता नहीं ब्लॉग भी कैसा बनाया अल्ला बत जाने क्योंकि तो सारा काम साव काम करके फिरी हुई तो देख लीजिए कैसा लग रहा है आप लोग को यह देखिए थोड़ी पतली हो गई हूं मुझे लग रहा है कि मैं पतली हो गई हूं तो खुसी हो रही है थोड़ी सी और कुछ डाइट नहीं करें बस यह तो खाना स्कीप कर दी यहां पर पंखा चल रहे तो इसका वाज ब्लोग में बहुत आएगा इसलिए मैं पहले पंखा बन कर देती हूं और आप लोग बताएं ना कि कैसी लग रही हूं मैं इसे मंगाई थी प्यास और यह पालक इसका बजे बनाओंगी और यह दाल भी भी बिगाई दिने चनदाल को पीस के चावल काटा मिला कि पालक में बज्या बनाओंगी और अभी हो गया साढ़े-पांच अफ़तारी का टाइम होने वाला मैं बली लाओ तयारी कर ले ती अब जोगे यहां पर नहीं दिखाते हुआ बाहर करना जारा यहां पर पैड़ एड़ा आम का वाच्वेन अंक्र लोग आम तोड़ तोड़ की खाली है और ममी नहीं आप अचार बना के आपट सुखाई है और दस्तर खान दूल के ममी यहां पर फैल आई थी यहां पर अफ्तारी के तयारी कर रही है पालक की बतारी हो आप लोगो तो यहां पर यह जो चाना दाल मैंने यह विगोई थी इसी को मैंने पीस ली हूँ एक कप जैसे अराउंड मेरा 10 रुपे का जो एक पालक आता है दस रुपे की एक गुंडिया दिये तो वही दोना है त सब्सक्रos क्र Shea k通 लें चाना डाल लिए और इसको कीछ दों स्कमैन अलग से चना दाल को भज़ये बनाओंग तो इसमें से मैंने एक कप अलग हुंद आप यहां पर मैंने जो पालक हे इस तरीके से हो के पहले कटिंग करके फिर अच्छाष्ए दो के अब मैं यह पालक को यहां पर इसकी भी कर सकते हो प्याज डारेग पालक के साथ भी बना सकते हूं यहां पर एक कप हम लेंगे चावल का आटा अगर आपके पाद चावल का आटा नहीं है तो आप जबी दाल भीगाए तो उसी वक्त आधा कप एक चावल भी भीगा दो ताकि दोनों साथ में इतने साल की हो गई तो अभी तक मेरे घर में यही मैटक से बजिया बनती है गाओं में बनती थी मतलब यह मेरी ममी की स्टाइल की भजिया पालक सोगा कि आदर चमच लेंगे जीरा पॉडर एक चमच लेंगे लाल मिर्ची पॉडर अ कि इस्पुन हम लेंगे इसमें हिंग कि इसको अच्छे तरीके से मिला लेती हूं कि मैं तो हल्दे दालना भूल खे तो यहां पर मैंने अभी चमच हल्दी ली हूं और इसको बिड़ाउड पानी का ही मिक्सर ना ताकि इसमें पानी अल्रेडी दाल में भी है और जो पालक है इसमें अगर आपको जरुवत लगेगी तो पानी डाना नहीं तो पानी नहीं डाला इसमें पहले अच्छे से मिस करने चलो मैं आप लोगो दिखा देती हूं कि किस तरीके से विड़ाउड पानी के क्योंकि दाल को आप उन पीसे ना तो उसमें भी पानी है त चावर काटा जितना डाले इतना सुखर है या ना उतना ही किस भी बनेगी तो देख लिए आप लो या पर मैंने एक बुन भी पानी डाली हो मेरा भजिया का बैटर रेडी हो गया और ऐसा लूज भी लूज भी लूज नहीं लग रहा है टाइट टाइट लग रहा है इस द लेकिन इस वीडियो में सूट की हूं तो जो दो भजिया बना रही हूं कि पप्ली ज्यादा है तो अभी फिलाल अभी बढ़ गई तो मेरे जब तक रमजान है तो सब लोग एक साथी अफ्तारी करते हैं तो इसलिए हैं पर बना देते हुडिया बनाना रहेगा तो देखें अब देखें अब आप लोग और बच्चे लोगों दिखांगा आप लोगों को यह दिखें बाहर रीदा को बोटल चुड़े रहता है देख लो यह देखें पानी देखें लड़की बहुत हैरान करती है कामवाली बाई बन जाती है देखें पोचा लगाओ तुम और यहां पर मेरा ओईल गरम हो गया जब इसमें से धुआ निकलने लगे ना तो समझो यह अच्छी तरीकी से गरम हो गया फिर नीचे से इसको गैस को सिलो कर दो थोड़ा यह लोग प्रिए बीचे बाद में फ्राय करना स्टाड़ करें यहां पर है में तरीके से बाल होंगे पोई को इसको डबल प्राइब करता लेकिन में दबल अने के दवरत नहीं पर ती मेरा उडरी प्रिस्पी हो जाता है बहुत सारे लोग है जो यहां पे मेरे तर एक तो नब थेला स्टरवरिया कि दिखें नीटने के ड़िए कि ना इसमें वो ओगा रहा है यह देखें यहां पर मेरे सर्फूर जी न क्या कर रह थे जो मैंने आचार मतलब बनाकि रखी थी तो वह नहीं देखें थे तो यहां पे इतना च्यूटली वह अचार का डबाइं निकाल के अचार का डबा रही तो मैं स्ञोट कर रहे थी उनको तो अभी देखना आगे वह क्या-क्या वोजिन है तो इधर देख रहे थी क्योंकि उनको ना मतलत बॉल रहते हैं तुम बार-बार कैमेरे में क्या कर रही क्या है और माशाला मुझे बहुत कुछी हुई जो वो आचार को मतलब घर के बढ़े ना कुछ अपने लिए तारिफ करते हैं तो कितना मतलब दिल को सुकून मिलता है और अच्छा भी लगता है तो वही मुझे यहाँ पे मेरे ससूर जी मतलब ऐसा देख रहते कि मतलब यह बहुत अपनद जो सुचक्ऑ करता है तो मेरे फील मिलता है तो बहुत हुई हमाजता है हो हाग चाहि बहुत मुझार गया ना विकने सब्सक्स करता दिख दो चकते हैं मैं जब देखो जब मोबलिय उठाए लिए थी कुछ करें लागो तब कुछ करो तब कुछ करो तो खनवा बनाओ थी तब भूम वज़ी ली रहाती है तिछ जोर में को अपने में आपने लोग पीर अफ्तारी के लिए फिर फिर से वोगे उठाए लिए इतनी जोर कि मैं को हजी सब्सक्राइब नहीं समझ पाएंगे कि ब्लॉगिंग क्या होता है क्या नहीं मैं कुछ और जी ने अभी लाकित दे दिया ये बनाने के लिए अगर भीगा थे तो पहले से बता देते बहुते भावी बना दो कितना दिमाग खराब करते हैं इतना इतना मतलब सब्सक्राइब करते हैं यहां पर सब्सक्राइब करते हैं तो लेकिन अभी मिर पास नहीं था तो मैं यह यूज करती थी और यहां पर सम्झेरा दस्तर खान रेडियो अब अब शुच करने का मन नी करते हैं यह देखो खागे इस पर हम रूप पिर अपर खूँ खाओ इसक्राइब करो दस्तर खांसाप करो यहीं उस्किल काम होता है अब देखाओ आप जोट करने यही आलो दाव अफ्तार कर देखाओ आप सपाइब करो दाए भाई में सब हो गया हाँ और दस्तर खान बेश्ण करने में मुश्किल पड़ता मेरे को तो अब दस्तर खान साब करता है कि अविप दो देखी अब अब फीर नो दिन पर दो देखी नो दिन तक हो श्ति उस्ता में में रहा है यह अब इस अभी मेरा सब क्लीनिंग हो गया यह देखे में प्रॉर को क्लेनिंग कर दी हूं और अबी मैं जारी थोड़ा सोगी थोड़ा सा नेप लूगी ताकि मेरे को थोड़ा आज इबाद़ करने को टाहिए आज में सुबह से ना ज्यादा सोई नहीं हूं एक दम कम ही सो अब यह तो खाते को दूसरा देता अपने हाथ और भी तेस्टी रखता है और तो मैं और जारे थोड़ा सोएंगे फिर आप लोग से उठके पर मैं मिलती हूं अभी हजबन भी अवजबं आज अफ़तारी पर नहीं आयं ते वो कहीं पर काम फॉस गये थे तो सब लोग अफ्तारी कर लिए मैं उठके आप लोग से बात करते हूं थोड़ा सोज़ों रिदा को भी सुलाने की कोशिद करें तक रात में इबादत करें अच्छे से नीदना है आज थो बहुत बड़ी रात है तो थोड़ा पड़ी सो जाती हूं फिर में मिलती हुआ हो रहा ह तो अभी तक आये भी नहीं तो अभी इबादत करने का भी टाइम भी हो रहा है और मैं सोई भी नहीं उपर चले के साथ में थोड़ा बात बात कर रही हम लोग बैठे थे बच्छे लोग मस्ती होती कर रहे तो मैं यह ब्लॉक यहीं पर एंड करती हूं और अच्छा लगे लाइक शस्क्राइब जरूर करना बैल आइकन पर जरूर प्रेस करना ताकि मेरे से लिए डर कोई भी वीडियो मिस नहीं तो अभी जारी हो इबादत करती हूं दूदूद मंगाती हूं चाइप बनाती हूं ताकि जब भी मैं जागूं तो मुझे नीद नहीं क्योंकि मैं क फिर उसके बाद से सुबा से तब से कुछ भी नहीं सोई की फिर बच्चे लोगों देखना घर को साफ करना कपड़ा दोना कितना सब कुछ काम था तो चलिए फिर मैं अला